Hello everyone, my name is Gaurav. आज के इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करने वाले हैं EXERCISE 3.1 के बारे में कि आपका जो एंगल से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वो किस तरह से बनते हैं। मतलब हम यहाँ पर देखने वाले हैं degree to radian and radian to आपका डिग्री के अंदर कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है, उसके अंदर क्वेश्चन कैसे कैसे फॉर्मेट हो सकते हैं, वो सारी चीजें देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। तो देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा डिस्कस करें। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन लिख रहा हुआ है यहाँ पर, find the radian measure corresponding the following यहाँ पर डिग्री मेजर्स। मतलब आपके पास यहाँ पर डिग्री के अंदर वैल्यू दे रखी है, इसको आपको क्या करना है, रेडियन के अंदर कन्वर्ट करना है। अब देखिए किसी डिग्री की वैल्यू को रेडियन के अंदर कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है, चलो आप उसको समझते हैं। यहाँ पर मान लेते हैं यहाँ पर एक्स के अंदर आपके पास क्या लिखा है, डिग्री के अंदर कोई वैल्यू लिखी हुई है। यदि इसको रेडियन के अंदर कन्वर्ट करना है तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, पाई अपॉन 180 डिग्री से क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर मल्टीप्लाई कराना पड़ेगा इस एक्स डिग्री को। तो ये जो फॉर्मेट बन के आएगा ये किसमें बन के आएगा, यहाँ बात करें तो ये आपके पास यहाँ पर रेडियन के अंदर बन के आ जाएगा। क्लियर, ये एक हमारे पास सिंपल फॉर्मूला है जिसके थ्रू हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसको कन्वर्जन कर सकते हैं। अब देखिए कन्वर्ट कैसे करना है जरा उसको समझते हैं यहाँ पर। ओके, हमें ये फॉर्मूला अप्लाई करना है और रिजल्ट निकालना है। देखिए मैं बात करूं फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में, तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास 25 डिग्री आपके पास है। यस, 25 डिग्री को आपको करना है रेडियन के अंदर कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ पर 25 डिग्री इंटू मैं क्या करूंगा यहाँ पर पाई अपॉन 180 डिग्री कर दूंगा यहाँ पर। क्लियर, उसके बाद देखिए क्या रिजल्ट आ रहा है, जरा देखिए रिजल्ट के अंदर बात करूं यहाँ पर तो आप इसे कैंसिल आउट कर सकते हैं, किसे 5 से कैंसिल आउट करें। देखिए 5 5 से कितना हो गया, यहाँ बात करें 25 हो गया यहाँ पर। यहाँ बात करें देखिए 5 3 जा 15 हो गया, यस 15 हो गया। उसके बाद कितना हो गया यहाँ पर बात करें 3 एंड 3 की बात करें तो 5 6 आपके पास कितना हो गया, 30 हो चुका है। क्लियर, तो उसके बाद आपके पास देखिए कैंसिल आउट नहीं हो रहा है यहाँ पर। ओके, उसके बाद देखिए आपका रिजल्ट क्या हो गया, 5 अपॉन थर्टी सिक्स पाई हो चुका है यहाँ पर। यस, ये आपके पास क्या हो गया, रेडियन के अंदर रिजल्ट हो गया। जब भी आपको यहाँ पे पाई वैल्यू मिले, डिग्री हट जाए तो आपको क्या देखने मिलेगा, यहाँ पर रेडियन वैल्यू देखने मिलेगी। क्लियर हो गया यहाँ पर। बड़े हमारे अगले क्वेश्चन के बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या लिखा है यहाँ पर, माइनस का 47 डिग्री एंड 30 क्या लिखा है यहाँ पर, मिनट्स लिखा है। अब आप इसे कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं जरा इसको समझते हैं यहाँ पर। ठीक है, सबसे पहले इस डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना ईजी है। देन बात करूं यहाँ पर तो ये 30 मिनट्स लिखा हुआ है, इस मिनट्स को मुझे क्या करना पड़ेगा, जस्ट बात करें यहाँ पर तो इस मिनट्स को मुझे क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा डिग्री के अंदर। क्लियर, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मिनट को डिग्री के अंदर क्या करूंगा यहाँ पर चेंज करूंगा। तो कैसे करें जरा देखिए यहाँ पर। तो देखिए आपके पास यहाँ पे बात करें तो देखिए वन डिग्री इक्वल टू आपके पास क्या होता है, यहाँ बात करें तो ये इक्वल टू होता है आपके पास किसके, सिक्सटी मिनट के इक्वल होता है। यदि मैं यहाँ पे लिखूं कि वन मिनट इक्वल टू कितना होगा यहाँ पर, तो वन डिग्री अपॉन क्या लिखेंगे आप यहाँ पर सिक्सटी लिख देंगे, तो ये आपके पास क्या हो गया, वन मिनट की वैल्यू आ चुकी है। देखिए one degree equal to sixty minute होता है तो वन मिनट इक्वल टू क्या होता है, वन अपॉन सिक्सटी आपके पास हो सकता है यहाँ पर। क्लियर, तो देखिए क्या रिजल्ट आ रहा है जरा बात करें यहाँ पर, तो देखिए 47 डिग्री, देन यहाँ पर क्या लिखेंगे 30 डिग्री। यस, इसको डिग्री के अंदर कन्वर्ट करना है मिनट से, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, देखिए वन डिग्री लिखा है यहाँ पर, इसको मैं 30 मिनट्स के अंदर कन्वर्ट करता हूँ तो आप क्या लिखेंगे 30 डिग्री अपॉन क्या हो जाएगा यहाँ पर 60, देन आपके पास वैल्यू कितनी आएगी यहाँ पर वन बाई टू आ जाएगी। क्लियर, वैल्यू कितनी आई यहाँ पर वन बाई टू, और वो भी किसके अंदर आई है, डिग्री के अंदर आ चुकी है यहाँ पर। तो ये आपके पास हो जाएगी वन बाई टू आपके पास हो जाएगा यहाँ पर डिग्री के अंदर।
अब जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये आपका इसका है मिक्स फ्रैक्शन है, मिक्स फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे यहाँ पर तो देखिए कितना रिजल्ट आ रहा है यहाँ पर। देखिए सेवन टू आपका कितना हो गया फोर्टीन, फोर्टीन का फोर, कैरी लग गया आपका वन, फोर टू जो एट और हो गया आपका नाइन, तो यहाँ क्या हो गया ninety four, ninety four plus one आपके पास कितना हो गया नाइन्टी फाइव, देन आपके पास कितना हो गया नाइन्टी फाइव डिग्री अपॉन कितना हो गया आपके पास टू। ये आपके पास किसमें आ चुका है, डिग्री के अंदर आ चुका है। अब आपको रेडियन के अंदर कन्वर्ट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, pi by pi upon one eighty से मल्टीप्लाई करवाना पड़ेगा। तो मैं करता हूं यहाँ पर 95 degree upon two multiply pi upon क्या करेंगे यहाँ पर 180 डिग्री कर देंगे। क्लियर, समझ आ गया यहाँ पर। अब क्या करें, कैंसिल आउट करें और रिजल्ट निकाल लें यहाँ पर। देखिए कैंसिल आउट करते हैं यहाँ पर, देखिए मैं टू से यहाँ पर देखिए फाइव से कैंसिल आउट कर रहा हूँ यहाँ पर, फाइव वन जा फाइव हो गया यहाँ पर, देन आपके पास फोर बन गया, फाइव नाइन जा आपके पास कितना हो गया यहाँ पर बात करें फोर्टी फाइव हो गया। देन बात करूँ यहाँ पर देखिए आपके पास कितना हो गया, देखिए फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा आपके पास कितना हो गया फिफ्टीन, एंड देखिए फाइव सिक्स आपके पास कितना हो गया यहाँ बात करें थर्टी। क्लियर, देखिए रिजल्ट कितना आ रहा है जरा बात करूँ यहाँ पर तो ऊपर की तरफ आपके पास नाइनटीन पाई आ चुका है, नीचे की तरफ मैं बात करूँ आपके पास तो देखिए सिक्स सेवन जा सिक्स, सिक्स टू जा आपके पास कितना हो गया यहाँ पर ट्वेल्व, ओके कैरी लग गया आपके पास वन, थ्री टू जा आपके पास कितना हो गया यहाँ पर सिक्स, ओके सिक्स और वन आपके पास हो गया यहाँ पर सेवन, तो नीचे की तरफ कितना आ गया यहाँ पर बात करें सेवेंटी टू आ चुका है। ओके, तो इस तरह से आपका जो रिजल्ट है वो आपको देखने को मिल गया है यहाँ पर। ओके, तो इस तरह से आपको रिजल्ट देखने को मिल गया। क्लियर, बढ़े आगे हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या करा जरा बात करें यहाँ पर, तो अगला लिखा है आपके पास यहाँ पर 240 डिग्री लिखा है यहाँ पर। अब आपको इसको क्या करना है, कन्वर्ट करना है किसके अंदर, रेडियन के अंदर। कैसे कर सकते हैं जरा बात करें यहाँ पर, तो देखिए मैंने क्या लिखा है यहाँ पर 240 डिग्री इंटू मैंने क्या किया यहाँ पर पाई अपॉन में क्या है यहाँ पर कितना 180 डिग्री। क्लियर, अब जरा सॉल्व करते हैं यहाँ पर। देखिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा यहाँ पर जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दूंगा। उसके बाद क्या कर सकते हैं आप यहाँ पर टू से डिवाइड कर सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि देखिए टू में इधर भी हो रहा है, टू से इधर भी हो रहा है। देखिए यहाँ बात करूँ टू वन या टू, टू टू आपका क्या हो गया फोर हो गया यहाँ पर। यहाँ पे बात करें टू नाइन से आपका क्या हो गया एटीन हो गया। अब आप देखिए यहाँ पर बात करें देखिए थ्री से आप कैंसिल आउट कर सकते हैं, थ्री थ्री आपका क्या हो गया नाइन, और थ्री सिक्स के बाद थ्री फोर के बात करूँ आपका कितना हो गया ट्वेल्व, यस थ्री फोर आपका क्या हो गया ट्वेल्व हो गया यहाँ पर। तो फोर बाय थ्री आपका क्या हो गया यहाँ बात करें पाई हो गया। क्लियर, इस तरह से आप क्या कर सकते हैं रेडियन के अंदर चेंज कर सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा किस तरह से करना है। बढ़े हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। देखिए अगले क्वेश्चन के लिए बढ़ते हैं यहाँ पर। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या कर रहा है जरा बात करें तो लिखा है यहाँ पर 520, इसको चेंजेस करना है यहाँ पर। अब देखिए कैसे कर सकते हैं, तो सिंपल है यहाँ पर देखिए 520 इंटू मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर पाई अपॉन क्या कर रहा हूँ 180 डिग्री से कर रहा हूँ। क्लियर, अब यहाँ पे क्या करें सबसे पहले जीरो से जीरो कैंसिल आउट करते हैं। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दिया यहाँ पर। अब यहाँ पे क्या करें टू से कैंसिल आउट करें तो देखिए टू से करता हूँ यहाँ पर, देखिए टू वन जा टू एंड टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व हो गया यहाँ पर, टू नाइन से कितना हो गया एटीन हो गया यहाँ पर। क्लियर, उसके बाद देखिए आपके पास बात करूं तो, तो इसके बाद देखिए यहाँ पर तो ये आपके पास कैंसिल आउट नहीं हो रहा है तो मैं क्या लिखूंगा ट्वेंटी सिक्स अपॉन क्या लिखूंगा नाइन लिख दूंगा और यहाँ पे क्या करूंगा पाई रह दूंगा यहाँ पर। क्लियर, ये आपके पास क्या हो गया इसका रिजल्ट हो जाएगा यहाँ पर। तो इस तरह से आप अपना क्या कर सकते हैं रिजल्ट निकाल सकते हैं। चले नेक्स्ट के लिए, नेक्स्ट आपके पास क्या लिखा है जरा उसके बारे बात करें यहाँ पर। तो चले हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा बात करें यहाँ पर। लिखा है find the degree measure corresponding to the following the radian measure, मतलब आपके पास यहाँ पर रेडियन दे रखा है, उसको आपको करना है डिग्री के अंदर कन्वर्ट करना है। अब देखिए आपके पास रेडियन टू डिग्री के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, जरा उसकी बात करूं यहाँ पर। तो अगर इसके मान लेते हैं आपके पास एक्स किसके अंदर है, यहाँ बात करें रेडियन के अंदर वैल्यू दे रखी है यहाँ पर, इसको आपको कन्वर्ट करके ले जाना है किसके अंदर, डिग्री के अंदर ले जाना है। तो डिग्री के अंदर कन्वर्ट करने का तरीका आपके पास क्या है, यहाँ पर बात करें तो 180 अपॉन क्या करना है, पाई करना है, और आपका जो भी वैल्यू है यहाँ रख देना है। तो ये आपका जो वैल्यू कन्वर्ट होकर आपके पास आएगी ये किसके अंदर होगी, रेडियन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा यहाँ पर क्या फॉर्मूला अप्लाई करना है यहाँ पर। ओके, अब देखिए इसी फॉर्मूले को अप्लाई करते हुए हम क्या करेंगे, रिजल्ट निकालेंगे। देखिए कैसे रिजल्ट निकालते हैं, जरा यहाँ बात करें तो आपके पास वैल्यू दे रखी है इलेवन अपॉन क्या दे रखा है, सिक्सटीन दे रखा है। इसको आपको कन्वर्ट करके किसके अंदर लेके जाना है आपको यहाँ पर, इसको आपको डिग्री के अंदर कन्वर्ट करके ले जाना है, ये रेडियन के अंदर है। तो इसके साथ आप क्या करेंगे, यहाँ बात करूं तो इसके साथ मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, यहाँ पर बात करें 180 डिग्री अपॉन क्या करना है, पाई, और पाई की जगह आपको क्या यूज करना है, 22 अपॉन सेवन यूज करना है। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, 22 अपॉन सेवन यूज कर रहा हूँ। क्लियर। अब ये सिंपल वैल्यू दिख रही है, इसको सिंप्लीफाई करते देखिए कितना रिजल्ट निकल के आ रहा है यहाँ पर। देखिए इलेवन वन जा इलेवन हो गया, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू हो गया यहाँ पर। ओके, यहाँ पे कैंसिल आउट करेंगे, देखिए टू वन जा टू, और यहाँ पे बात करें देखिए टू नाइन जा आपके पास एटीन नाइन जीरो नाइनटी डिग्री आ चुका है यहाँ पर। देन आपके पास बात करूँ यहाँ पर, इसको और कैंसिल आउट करें यहाँ पर, तो देखिए आपके पास इसको कैंसिल आउट करते हैं टू से, तो टू एट आपके पास कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया। यहाँ बात करें देखिए यहाँ पे फोर्टी फाइव आ गया आपके पास। तो फाइनल रिजल्ट देखिए अभी तक कितना आया है यहाँ पर, तो ये आया है forty five into seven and then divide by मैं एट करूँ, ये आपके पास किसमें आ रहा है, डिग्री के अंदर आ रहा है। अच्छा देखिए इसको और ज्यादा सॉल्व करें यहाँ पर तो कितना निकल कर आ रहा है, देखिए फाइव सेवन से कितना हो गया थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का फाइव कैरी लग गया आपका थ्री। देखिए फाइव फोर की बात करूँ यहाँ पर, सेवन फोर की बात करूँ तो सेवन फोर कितना हो रहा है जरा बात करें, twenty eight, twenty eight plus three करेंगे, ट्वेंटी एट प्लस थ्री करेंगे तो आपका कितना है थर्टी वन डिवाइड बाय आपका एट हो जाएगा। ये आपके पास क्या चल रहा है, डिग्री के अंदर चल रहा है। इसका मतलब इसका जो डिग्री वैल्यू आप लिखेंगे वो आपके पास कितना आ रहा है, thirty one upon five, yes upon कितना हो गया एट, ये आपके पास किसमें आ रहा है, डिग्री के अंदर आ रहा है। अब ये जो डिग्री निकाली है ये आपके पास एग्जैक्ट डिग्री नहीं है, आपको इसको मिनट एंड सेकंड के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मिनट और सेकंड के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं जरा उसको जरा समझते हैं। क्लियर। तो अब देखिए यहाँ पे वैल्यू आ गई है, अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसको मिनट एंड वैल्यू सेकंड के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे कर सकते हैं जरा बात करें यहाँ पर, तो देखिए थ्री वन फाइव है, इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं किसके साथ, एट का कर रहे हैं। देखिए एट का डिवाइड करता हूँ यहाँ पर, तो एट थ्री जा की बात करूँ यहाँ पर, तो एट थ्री जा आपके पास कितना हो रहा है जरा बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आपके पास आ रहा है, twenty thirty one minus twenty four करते हैं यहाँ पर, तो देखिए कितना रिजल्ट निकल के आ रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपके पास आ रहा है सिक्स और वन सेवन, सेवन आ रहा है और फाइव आ रहा है, ठीक है। और उसके बाद बात करूँ एट नाइन जा की बात करूँ तो एट नाइन जा कितना आ रहा है, सेवेंटी टू आ रहा है। यस, ये कितना आ गया सेवेंटी टू। जब आप इसको लेस करेंगे तो लेस करने पर कितना आ रहा है आपके पास बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर आपके पास आ रहा है थ्री। क्लियर। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो आपके पास रिजल्ट लिखा हुआ है, ये रिजल्ट किस तरह लिखा है यहाँ पर, तो ये लिखा है थर्टी नाइन इस तरफ लिखा हुआ है, और वो भी किसमें लिखा है, डिग्री के अंदर। उसके बाद मैं बात करूं यहाँ पर लिखा है थ्री अपॉन क्या लिखा है यहाँ पर एट लिखा है, ये इस तरह से लिखा हुआ है आपके पास, ये पूरा आपके पास क्या लिखा है डिग्री के अंदर इस तरह से लिखा हुआ है। इसका मतलब मैं बात करूं आपके पास क्या लिखा है थर्टी नाइन और थ्री अपॉन एट, मतलब इसका मिक्स फ्रैक्शन के अंदर लिखा हुआ है डिग्री के अंदर। क्लियर।
अब जरा बढ़ते हैं, इस मिक्स फ्रैक्शन को करते हैं कन्वर्ट किसके अंदर, हम इसके अंदर मिनट और सेकंड के अंदर। तो हमें ये पता है कि आपके पास जो वन डिग्री होता है वो इक्विवेलेंट किसके इक्वल होता है, यहाँ पर सिक्सटी मिनट्स के इक्वल होता है। क्लियर। और यहां से मैं बात करूं आपके पास किसके बारे में बात करूं, यहाँ पर मेरे पास यहाँ पर कितना डिग्री है, थ्री अपॉन एट डिग्री है यहाँ पर। तो इसके अंदर मिनट के अंदर कन्वर्ट करना चाहूं तो थ्री अपॉन क्या लिख सकता हूँ, एट इस तरह से लिख सकता हूँ। और ये वैल्यू किसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगी, मिनट के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। अच्छा देखिए रिजल्ट देखिए कितना आ रहा है, जरा यहाँ पे बात करूँ तो टू से कैंसिल आउट हो रहा है, तो मैं टू से कैंसिल आउट कर देता हूँ। देखिए टू फोर या एट हो गया यहाँ पर, और यहाँ पे बात करूँ टू टू सिक्स एंड जीरो हो गया। यहाँ से बात करूँ टू टू या फोर हो गया यहाँ पर, यहाँ बात करूँ तो आपके पास कितना हो गया, फिफ्टीन हो गया। रिजल्ट की बात करूँ देखिए आपके पास क्या हो गया, fifteen into three divide by आपके पास क्या हो गया, यहाँ पर बात करें तो हो गया आपके पास टू। ये आपके पास प्रॉपरली किसके अंदर आ चुका है, मिनट के अंदर। इसका मतलब ये थ्री अपॉन एट जो लिखा हुआ है इसकी वैल्यू कितनी आई है, fifteen into three divide by two आ चुका है। अच्छा देखिए कितना आ रहा है, जरा देखिए यहाँ पर रिजल्ट, तो यहाँ पे कितना आ रहा है, फोर्टी फाइव डिवाइड बाय कितना आ रहा है यहाँ पर, टू आ रहा है। क्लियर। और ये भी किसका आ रहा है, मिनट के अंदर आ रहा है। अब जरा इसको और डिवाइड करते हैं, देखिए कितना आ रहा है यहाँ पर रिजल्ट। देखिए तो मैं क्या कर रहा हूँ, फोर्टी फाइव डिवाइड बाय क्या कर रहा हूँ, टू कर रहा हूँ। देखिए टू टू आपके पास क्या हो गया, फोर हो गया यहाँ पर, देन आपके पास आ गया फाइव, देन बात करूँ टू टू आपके पास क्या हो गया, फोर, देन आपके पास आ गया वन। इसका मतलब क्या हुआ जरा बात करें यहाँ पर, तो ये जो थर्टी नाइन था, इस thirty nine three by eight लिखा है यहाँ पर, तो ये थर्टी नाइन डिग्री के अंदर हो चुका है। उसके बाद देखिए ये जो ट्वेंटी टू है वो किसमें आ चुका है, मिनट के अंदर आ चुका है। एंड इसके साथ देखिए ये ट्वेंटी टू वन बाई आपका इसका लिखा है यहाँ पर टू लिखा हुआ है। यस, ये क्या लिखा है, वन यहाँ पर ऊपर आएगा एंड देन टू नीचे आ जाएगा यहाँ पर, तो वन बाई टू लिखा हुआ है यहाँ पर मिनट के अंदर। इस वन बाई टू मिनट का मतलब क्या हो गया यहाँ पर बात करें तो देखिए आपके पास एक मिनट के अंदर, यस मैं बात करना चाहूँ सिंपल सा, तो आपके पास जो एक मिनट होता है इसके अंदर आपके पास क्या होता है, सिक्सटी सेकंड्स होते हैं। यस, इस एक मिनट के अंदर क्या होता है, सिक्सटी सेकंड्स होते हैं। तो ये वन बाई टू मिनट्स के अंदर कितने सेकंड्स होंगे, तो उसके अंदर होंगे थर्टी सेकंड। इसका मतलब बात करें यहाँ पर तो जो इलेवन अपॉइंट ट्वेल्व सिक्सटीन लिखा है, इसको यदि मैं डिग्री के अंदर कन्वर्ट करना चाहूं तो कितना लिखा है यहाँ पर, thirty nine degree twenty two minutes and आपके पास लिखेंगे थर्टी सेकंड। इस तरह से आप किसी भी वैल्यू को डिग्री के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं और उसको सिंप्लीफाई फॉर्म के अंदर इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। ओके, तो ये बेसिक मैथमेटिक्स का यूज करते हुए हमने यहाँ पर रीजन करना। चले हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर, देखिए अगले क्वेश्चन के ऊपर चले। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कर रहा है, माइनस का फोर दे रखा है। यस, वैल्यू देखें तो यहाँ पे क्या लिखा है, माइनस का फोर लिखा है। ये आपका किसमें है, रेडियन के अंदर है। अब आपको डिग्री के अंदर कन्वर्ट करना है, तो डिग्री के अंदर कन्वर्ट करने का तरीका क्या है, यहाँ पर बात करें 180 डिग्री अपॉन क्या करना है आपको, पाई करना है। पाई की वैल्यू क्या होती है, 22 अपॉन सेवन, तो वही 22 अपॉन सेवन हमें यहाँ पे लगानी है। तो लगाए यहाँ पर देखिए माइनस फोर, एक काम करते हैं इसको इस तरह लिख लेते हैं, माइनस फोर इंटू मैं बात करता हूँ वन एटी डिग्री अपॉन क्या लगाया यहाँ पर, पाई लगा दिया सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसके अंदर डिग्री के अंदर कन्वर्ट करने के लिए। देन देखिए माइनस फोर इंटू मैं बात करूँ वन एटी डिग्री इंटू बात करूँ यहाँ पर सेवन आ जाएगा और नीचे क्या आएगा ट्वेंटी टू आ जाएगा।
क्लियर। अब जरा कैंसिल आउट करते हैं। देखिए यहाँ पर बात करूँ, देखिए टू टू जा क्या हो गया, फोर हो गया यहाँ पर। बात करूँ टू वन जा टू एंड टू वन जा टू हो गया यहाँ पर। क्लियर। अब देखिए रिजल्ट कितना आ रहा है जरा बात करें तो इन सब का मल्टीप्लीकेशन आपके पास आएगा यहाँ पर, और मल्टीप्लीकेशन देखिए कितना आ रहा है जरा, मल्टीप्लीकेशन देखिए जरा यहाँ पर लिखे हैं तो आपके पास कितना आ रहा है यहाँ पर ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी टू, यस यहाँ पर आ रहा है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी आपके पास आ रहा है, और इलेवन आपके पास क्या है, डिविजिबल है। और ये सारे की सारी वैल्यू किसमें है अंदर आपके पास है, डिग्री के अंदर है। अब आपको इसको क्या करना है यहाँ पर, इसको मिनट और सेकंड के अंदर कन्वर्ट करना है, तो आपको डिवाइड करना पड़ेगा। देखिए मैं डिवाइड करता हूँ यहाँ पर, डिवाइड करने पर कितना आ रहा है जरा बात करें तो ये आ रहा है देखिए ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेंटी आपके पास है, इलेवन से डिवाइड कर रहा हूँ, यस इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा आपके पास क्या हो गया ट्वेंटी टू हो गया यहाँ पर। देन आपके पास कितना बच गया यहाँ पर, फोर में से थ्री गया तो थर्टी टू हो गया आपके पास यहाँ पर। एंड मैं बात करूँ देखिए इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री हो जाएगा आपके पास, तो इलेवन टू जा की इस्तेमाल करेंगे हम यहाँ पर, इलेवन टू जा आपके पास कितना हो गया ट्वेंटी टू हो गया। क्लियर। यहाँ से रिजल्ट कितना आएगा यहाँ पर, यहाँ वन आएगा, देन आपके पास यहाँ पर जीरो हो जाएगा, देन जीरो हो जाएगा। यस इलेवन नाइन जा की बात करूँ तो नाइनटी नाइन आपके पास आ गया यहाँ पर, देन आपके पास कितना हो गया वन। इसका मतलब यहाँ पे क्या लिखा हुआ जरा बात करें यहाँ पर, माइनस साइन आएगा आपका आएगा टू टू नाइन आएगा यहाँ पर। एंड मैं बात करूँ यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन के अंदर, मैं बात करूँ यहाँ पर, यस इसके जो मिक्स फ्रैक्शन है यहाँ पर, मिक्स फ्रैक्शन के अंदर बात की जाए तो मिक्स फ्रैक्शन के अंदर कितना आने वाला है यहाँ पर बात करें वन अपॉन, यस वन अपॉन कितना आपके पास यहाँ आएगा इलेवन आएगा। यस, और ये पूरा का पूरा किसके अंदर आने वाला है, डिग्री के अंदर आने वाला है। क्लियर। अब जरा बात करते हैं यहाँ पे, देखिए ये वन अपॉन इलेवन है, इसको हम किसके अंदर कन्वर्ट करना चाहेंगे, इसको हम कन्वर्ट करना चाहेंगे किसके अंदर, आपके पास मिनट के अंदर। क्लियर। हमें ये पता है कि आपके पास वन डिग्री जो होता है वो आपके पास क्या होता है सिक्सटी मिनट्स के इक्वल होता है। तो इसका मतलब मेरे पास कितना लिखा डिग्री लिखा है यहाँ पे वन अपॉन इलेवन डिग्री लिखा है, तो इसको मैं सिक्सटी मिनट के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकता हूँ, इलेवन से डिवाइड करके। क्लियर। अब यहाँ पे देखिए सिक्सटी के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, इलेवन का डिवाइड कर रहा हूँ, तो इलेवन से डिवाइड किया मैंने किसके अंदर, सिक्सटी के अंदर। क्लियर। ये मेरे पास क्या है, इसके इक्विवेलेंट है। देन मेरे पास यहाँ पे आ गया ये बस, जैसा कि हमने यहाँ पे भी किया था। जस्ट लाइक मैं बात करूँ यहाँ पर तो हमने क्या देखा यहाँ पर, जैसा कि यहाँ पर देखा आपने यहाँ पर कि जो वन डिग्री है वो किसके इक्विवेलेंट है आपका यहाँ पर सिक्सटी मिनट के इक्विवेलेंट है। तो हमें तो वन अपॉन इलेवन डिग्री की वैल्यू चाहिए, तो वन अपॉन इलेवन डिग्री की वैल्यू कितनी होगी सिक्सटी मिनट, और यहाँ पे क्या हो जाएगा इलेवन आ जाएगा। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे डिवाइड करूँ तो इलेवन फाइव से कितना हो गया, यहाँ पे बात करें फिफ्टी फाइव हो गया, इलेवन फाइव से कितना हो गया यहाँ पर फिफ्टी फाइव हो गया, फिफ्टी फाइव हो गया। यहाँ पे रिजल्ट कितना आ गया, यहाँ पर बात करें फाइव आ चुका है। इसका मतलब मैं बात करूँ यहाँ पर तो यहाँ से जो इलेवन वन अपॉन इलेवन जो डिग्री था आपके पास, इसको कन्वर्ट करें तो क्या आएगा यहाँ पर माइनस ट्वेंटी टू आपके टू टू नाइन डिग्री आपके पास आ चुका है। एंड देन आपके पास मिनट के अंदर बात करें तो मिनट आपके पास कितना आया यहाँ पर बात करें तो फाइव मिनट आ गया आपके पास यहाँ पर। यस कितना आया आपके पास यहाँ पर फाइव मिनट आ गया, और आपके पास क्या आ गया फाइव अपॉन क्या आ गया यहाँ पर इलेवन आ चुका है। क्लियर। ये आपके पास फाइव अपॉन इलेवन मिनट्स आ गया। अब जरा देखिए यहाँ पर बात करें तो आपके पास ये भी क्या है मिनट के अंदर है, मुझे इसको क्या करना है यहाँ पर सेकंड के अंदर कन्वर्ट करना है। तो सेकंड के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं जरा उसके बारे में बात करें यहाँ पर।
तो आपको ये पता है कि आपके पास एक मिनट के अंदर आपके पास मैं बात करूं तो आपके पास क्या होता है, 60 सेकंड्स होते हैं। क्लियर। अब आपके पास यहाँ पे बात करें मिनट कितने हैं, फाइव बाई इलेवन मिनट्स है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, फाइव बाई इलेवन मिनट्स को कन्वर्ट करूंगा सिक्सटी सेकंड के अंदर। तो मैं क्या करूंगा, फाइव अपॉन क्या करूंगा, इलेवन से यहाँ पे मल्टीप्लाई करवा दूंगा। तो ये आपके पास किसमें हो जाएगा, सेकंड के अंदर हो जाएगा। अब देखिए कितना रिजल्ट आ रहा है, जरा यहाँ पे बात करें तो देखिए इलेवन से मैं मल्टीप्लाई करूँ तो फाइव सिक्स कितना हो गया, यहाँ बात करें तो ये हो गया थर्टी एंड आपका जीरो हो गया थ्री हंड्रेड। ओके, ये आपका हो चुका है। अब देखिए यहाँ बात करूँ तो इलेवन टू जा कितना लगाएंगे, ट्वेंटी टू लगा देंगे। यस, इलेवन टू जा आपके पास कितना होगा, ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू के बाद आपके पास रिजल्ट की बात करूँ यहाँ पर तो आपके पास कितना हो गया, यहाँ पर आपके पास एट हो गया, देन आपके पास जीरो हो गया। इलेवन सेवन जा कितना हो गया, यहाँ बात करें आपके पास हो गया ट्वेंटी, इलेवन सेवन जा कितना हो गया, सेवेंटी सेवन हो गया आपके पास यहाँ पर। देन आपके पास यहाँ पर बात करें तो थ्री हो गया। देन आगे आपके पास चलता रहेगा चलता रहेगा, तो मैं ट्वेंटी सेवन के ऊपर लेस कर दूंगा यहाँ पर। तो फाइनली मेरा जो आंसर निकल के आया है, यस मैं फाइनली आंसर के ऊपर रिप्रूव करूँ यहाँ पर तो कितना निकल के आया यहाँ पर बात करें तो minus two two nine degree. Then बात करूँ यहाँ पर आपके पास क्या आएगा फाइव मिनट। देन आपके पास क्या लिखेंगे यहाँ पर बात करूँ ट्वेंटी सेवन सेकेंड के अंदर आप इसे क्लोज कर देंगे। क्लियर। इसके बाद की जो कैलकुलेशन है वो हम यहाँ पर नहीं करें क्योंकि ये जो कैलकुलेशन है वो लगातार चलती रहेगी आपके पास यहाँ पर। तो मेरा जो फाइनल कैलकुलेशन जो निकल के आया वो कितना निकल के आया, ये आपका वैल्यू निकल के आई है इस रेडियन की डिग्री के अंदर वैल्यू। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका है किस तरह से करना है। बढ़े आगे यहाँ पर तो अगला क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे फाइव पाई बाई थ्री है आपके पास। यस, फाइव पाई बाई आपके पास कितना थ्री है, इसको कन्वर्ट करना है किसके अंदर आपके पास यहाँ पर डिग्री के अंदर। तो हम क्या करेंगे इसको यहाँ पर बहुत सिंपल है, 180 डिग्री अपॉन मैं क्या करूंगा पाई से डिवाइड करा दूंगा। अब देखिए कितना रिजल्ट आ रहा है, जरा यहाँ बात करें तो पहले मैं क्या करूंगा पाइप से पाई कैंसिल आउट किया सबसे पहले, फर्स्ट थिंग। देन मैं बात करूँ थ्री से आपको इसको डिवाइड करूंगा। देखिए बात करूँ, देखिए थ्री वन जा थ्री हो गया यहाँ पर। बात करें यहाँ पर देखिए थ्री सिक्स आपका क्या हो गया एटी हो गया एंड देन जीरो हो गया। फाइनल आंसर की बात करें यहाँ पर देखिए कितना आ रहा है, जरा यहाँ बात करें तो फाइव इंटू सिक्सटी और ये पूरा का पूरा किसका आ रहा है डिग्री के अंदर आ रहा है। फाइव सिक्स का कितना होता है थर्टी, तो आपका हो गया यहाँ पर थ्री हंड्रेड आपका कितना हो गया डिग्री के अंदर हो गया। क्लियर क्लियर। तो इस तरह से आप अपना क्या कर सकते हैं रिजल्ट निकाल सकते हैं। चले हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है सेवन पाई अपॉन सिक्स। देखिए मैं बात करूं यहाँ पर सेवन पाई अपॉन सिक्स के बारे में, इंटू मैं यहाँ पे क्या करता हूँ आपके पास 180 डिग्री अपॉन क्या कर देता हूँ पाई कर देता हूँ, क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं डिग्री के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं रेडियन को। देखिए मैं पहले कर रहा हूँ पाई से पाई कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए सिक्स से कैंसिल आउट करूँ तो सिक्स थ्री आपका क्या हो गया एटीन, देन आपका जीरो हो गया। देन आपका रिजल्ट क्या रह गया आपका सेवन इंटू आपका क्या रह गया थर्टी डिग्री रह गया आपका यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर रिजल्ट कितना गया देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पे हो गया twenty one two one zero मतलब टू हंड्रेड टेन डिग्री आपके पास आ चुका है यहाँ पर। ओके, ये आपका फाइनल आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा डिस्कस करते हैं। लिखा है a wheel makes 360 revolutions in a one minute. देखिए आपके पास एक व्हील है जो कि आपके पास क्या कर रहा है यहाँ पर वन मिनट के अंदर, यस वन मिनट के अंदर आपके पास क्या लग रहा है यहाँ पर 360 रिवोल्यूशंस ले रहा है। यस 360 आपके पास क्या कर रहा है यहाँ पर रिवोल्यूशंस कर रहा है यहाँ पर।
अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, throughout how many radian does it turn in one second. One second के अंदर ये कितने टर्न ले लेगा, यस रेडियन के अंदर आप हमें यहाँ पे बताइए। क्लियर। देखिए यहाँ पे बात करें, देखिए वन मिनट के अंदर आपके पास कितने रिवोल्यूशन ले रहा है, 360 ले रहा है यहाँ पर। यदि मैं बात करूं वन मिनट के अंदर नहीं बात करके वन सेकंड के अंदर बात की जाए, क्योंकि हमने पूछा है वन सेकंड के अंदर, तो देखिए हमें यह पता है कि एक मिनट के अंदर आपके पास कितने सेकंड्स होते हैं, 60 सेकंड्स होते हैं यहाँ पर। यस, वन मिनट की बात करें तो आपके पास कितने सेकंड्स होते हैं यहाँ पर, 60 सेकंड्स होते हैं। तो मैं यहाँ पे वन सेकंड की बात करूं यहाँ पर कि वन सेकंड में कितने हो जाएंगे, तो यहाँ पे आप ये काम कीजिए, या तो ये लिख दीजिए 60 सेकंड इक्वल टू आपके पास क्या होगा यहाँ पर 360 रिवोल्यूशंस हो जाएंगे यहाँ पर। ओके, यहाँ पे बात करें वन सेकंड के अंदर तो आप क्या लिखेंगे, 360 डिवाइड बाय क्या करेंगे, 60 रिवोल्यूशंस कर लेंगे आप यहाँ पर। ओके, क्या करेंगे आप यहाँ पर, सी सिक्सटी अपॉन सिक्सटी रिवोल्यूशंस हो जाएंगे। ओके, अब देखिए रिजल्ट कितना आ रहा है यहाँ पर, देखिए जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, सिक्स वन सिक्स और सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स हो गया यहाँ पर। इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ बात करें कि वन सेकंड के अंदर सिक्स रिवोल्यूशंस उन्होंने क्या किए हैं, व्हील ने कवर अप किए हैं। Yes, a wheel making 360 revolutions in a one minute, तो वन सेकंड में कितने रिवोल्यूशन लिए उसने यहाँ पर, सिक्स रिवोल्यूशन लिए। अब इस सिक्स रिवोल्यूशंस को हमें किसके अंदर करना है, रेडियन के अंदर बताना है कि रेडियन के अंदर कितने रिवोल्यूशन लिए। अच्छा देखिए बात करते हैं व्हील के बारे में, तो देखिए व्हील के अंदर क्या होता है, आकाश इस तरह से बना होता है। यदि मैं बात करूं वन रिवोल्यूशन के बारे में, वन रिवोल्यूशन का मतलब क्या होता है, जरा बात करें यहाँ पर कि ये इसका क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट है। यस, ये क्या है, इसका स्टार्टिंग पॉइंट है, ये स्टार्टिंग है। और रिवोल्यूशन का मतलब क्या होता है, इसको कंप्लीट करके वापस यहां पर आना है, मतलब यही इसका क्या है, एंड पॉइंट भी है। स्टार्टिंग पॉइंट एंडिंग पॉइंट आपका सेम होगा तब आपका वन रिवोल्यूशन कहलाएगा। अच्छा देखिए ये पूरा इस तरह से रोटेट हुआ, इसका मतलब कितना रोटेट हुआ यहाँ पर, ये पूरा आपके पास क्या किया है, टू पाई रोटेशन लिया है। यस, ये पूरा कितना रोटेशन लिया है, टू पाई। देखिए जीरो डिग्री से स्टार्ट हुआ, घूमता घूमता वापस यहाँ पर आया, तो कितना हो गया यहाँ पर, टोटली टू पाई रोटेशन लिया है। क्योंकि हमें ये पता है कि यदि मेरा कोई रिवोल्यूशन पाई यहाँ पर 180 डिग्री रोटेशन लेता है कोई एंगल, तो आपके पास कितना आता है, पाई के इक्विवेलेंट आता है। तो आपके पास 360 डिग्री रोटेशन ले रहा है तो किसके इक्विवेलेंट आता है यहाँ पर, टू पाई के इक्विवेलेंट आता है। तो आपके पास वन रिवोल्यूशन के अंदर कितना आपके पास आया है, टू पाई रेडियन के अंदर आया है। तो यहाँ पर कितने रिवोल्यूशन लिए हैं, सिक्स रिवोल्यूशन लिए हैं। देखिए वन रिवोल्यूशन की बात करूं यहाँ पर, वन रिवोल्यूशन के अंदर आपका क्या आ रहा है, टू पाई आपका किसके अंदर आ रहा है, रेडियन के अंदर आ रहा है आपके पास यहाँ पर वैल्यू। यदि मैं बात करूं मेरे पास कितने रिवोल्यूशन है, सिक्स रिवोल्यूशन है, तो इसको मैं रेडियन के अंदर कन्वर्ट करना चाहूं तो क्या लिखूंगा, six into two pi radian लिखूंगा यहाँ पर। क्लियर। तो सिक्स टू आपके पास कितना होगा यहाँ पर, ट्वेल्व पाई आपके पास क्या हो गया, रेडियन के अंदर वैल्यू आ चुकी है। क्लियर। तो वन सेकंड के अंदर उसने कितने रिवोल्यूशन लिए हैं रेडियन के अंदर, तो आप क्या रिजल्ट लिखेंगे, ट्वेल्व पाई आपके पास क्या आ चुकी है, वैल्यू आ चुकी है। क्लियर। क्या लिखेंगे यहाँ पर, ट्वेल्व पाई आपके पास वैल्यू है।
आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। क्लियर, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। चले नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा बात करें। यहाँ पर लिखा है यहाँ पर find the degree measure of the angle angle subtend at the centre of the circle, radius equal to कितना है 100 सेंटीमीटर है एंड आर की जो लेंथ है वो कितनी आपके पास बात करें यहाँ पर 22 सेंटीमीटर है। मतलब आपके पास कुछ इस तरह से बना हुआ है। क्लियर, आपको एक आर्क दे रखा है, उस आर्क की जो लेंथ है आपके पास यहाँ पर, यस ये जो आर्क की जो लेंथ है वो आपके पास कितनी दे रखी है यहाँ पर 20 सेंटीमीटर दे रखी है यहाँ पर। एंड बात करें यहाँ पर जो इसकी रेडियस है, ये जो रेडियस है वो रेडियस कितनी दे रखी है 100 सेंटीमीटर दे रखी है। देन आपसे क्या पूछा गया है यहाँ पर कि आप यहाँ पर बताइए कि इसकी जो एंगल है, यहाँ पर जो एंगल बन रहा है वो एंगल क्या बनने वाला है। क्लियर, तो हमें ये पता है कि L is equal to क्या होता है यहाँ पर आर थीटा होता है। यस, ये फॉर्मूला हमने डिस्कस किया था लास्ट क्लास के अंदर, L is equal to R theta. इस L is equal to R theta के हिसाब से हम यहाँ पर क्या निकालेंगे, इसके बीच का जो बनने वाला ये एंगल है एंगल थीटा, ये हम यहाँ पर निकालने वाले हैं। देखिए L की वैल्यू की बात करूँ तो L की वैल्यू कितनी है 22 आपके पास है। R की वैल्यू की बात करूँ तो R आपके पास कितना है 100 है। देन थीटा हमें यहाँ पर निकालना है। क्लियर, तो ये थीटा कैसे निकाल सकते हैं जरा बात करें तो थीटा इक्वल टू आपके पास कितना हो गया यहाँ पर 22 अपॉन कितना हो गया यहाँ बात करें 100 हो गया। एक तो तरीका ये है। दूसरा देखिए थीटा निकालने का एक और तरीका है, मैं यहाँ पे L equal to R theta नहीं लगाना चाहता, दूसरा फॉर्मूला मैं अप्लाई करना चाहूंगा। तो Class 10th के अंदर हमने ये चीज डिस्कस कर रखी है। यस, हमने यहाँ पर आर की जो लेंथ होती है वो निकालने का एक फॉर्मूला पढ़ा था। वो फॉर्मूला क्या होता है जरा बात करें यहाँ पर थीटा अपॉन 360 डिग्री इंटू आपका क्या होता है यहाँ बात करें 2 पाई आर, ये फॉर्मूला हमारे पास होता है जो कि हमें यहाँ पर रिजल्ट देता है एंगल के अंदर। क्लियर, हम इसका भी यूज कर सकते हैं यहाँ से निकालने के लिए। आप देखिए कैसे निकाल सकते हैं यहाँ से, तो यहाँ पे बहुत सिंपल है। देखिए आर की जो लेंथ है वो 22 ले रखी है, रेडियस आपको 100 दे रखी है, यहाँ पे सारी वैल्यू रखी है और आप थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्लियर, समझ आ गया यहाँ पर? तो इस तरह से भी आप क्या कर सकते हैं अपना रिजल्ट को निकाल सकते हैं। ओके, तो ये formula L is equal to R theta के अंदर कैसे कन्वर्ट हुआ जरा उसको भी देख लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए थीटा अपॉन 360 आपके पास लिखा हुआ है यहाँ पर, इनटू में बात करूँ आपके पास क्या है 2 पाई आर लिखा है यहाँ पर। क्लियर, देखिए यहाँ पर देखिए 2 अपॉन यहाँ पर बात कैंसिल करूँ तो कितना हो गया वन अपॉन एटी हो गया। ये पाई अपॉन वन एटी किसके अंदर कन्वर्ट होता है आपके पास यहाँ पर, किसी वैल्यू को यदि मैं पाई अपॉन वन एटी से डिग्री से मल्टीप्लाई करवा दूं तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, रेडियन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एल के इक्वल लिखा हुआ है, तो एल थीटा और ये आर आपके पास दिख ही रहा है आपके पास वैल्यू। क्लियर, तो वो आपके पास आ जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, वैल्यू निकाल सकते हैं। तो मैं इसको डिग्री के अंदर निकालनी चाहूंगा वैसे तो, यस, और जो वैल्यू आपको L is equal to R theta से मिलने वाली है वो आपको यहाँ पर क्या मिलेगी, रेडियन के अंदर मिलेगी। L is equal to R theta से यदि आप वैल्यू निकालेंगे तो आपको क्या मिलेगी, रेडियन के अंदर मिलेगी। उस रेडियन को आपको क्या करना पड़ेगा, डिग्री के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। यदि आप यहाँ पर 10th क्लास का फॉर्मूला डायरेक्टली अप्लाई करते हैं तो डिग्री के अंदर आपको वैल्यू देखने को मिल जाएगी। क्लियर, तो हम यहाँ पर पहले क्या करते हैं, आपका जो 10th क्लास का फॉर्मूला वो लगाएंगे, या तो फिर आप यहाँ पर जो भी आपको यहाँ पर L is equal to R theta लगाना है तो वो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर, तो मैं L is equal to R theta से आपको बता रहा हूँ। Yes, L is equal to मैं बात करूँ यहाँ पर आर थीटा का फॉर्मूला लगा रहा हूँ और यहाँ से रिजल्ट निकाल रहा हूँ। क्लियर, कैसे निकाल सकते हैं, देखिए आर की लेंथ आपके पास कितनी है, 22 है। रेडियस की बात करूँ तो आपके पास क्या है, 100 है। एंड देन थीटा की बात करूँ ठीक है। तो थीटा इज इक्वल टू कितना आ गया यहाँ पर बात करें तो हंड्रेड ट्वेंटी टू अपॉन कितना हो गया, हंड्रेड हो गया। यस, ट्वेंटी टू अपॉन कितना हो गया यहाँ पर बात करें, हंड्रेड हो गया। ये थीटा किसके अंदर आया है आपके पास यहाँ पर, रेडियन के अंदर आ चुका है। अब आपको इसको क्या कन्वर्ट करना है जरा बात करें यहाँ पर, तो इसको करना है डिग्री के अंदर कन्वर्ट। तो डिग्री के अंदर कन्वर्ट करना है क्योंकि हमें पूछा है डिग्री के अंदर। डिग्री के अंदर कन्वर्ट करने का तरीका क्या है आपके पास यहाँ पर, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर पाएंगे। यस, मैं मल्टीप्लाई करूंगा किससे बारे में यहाँ पर, 180 डिग्री अपॉन पाई से। यस, ये हमें क्या करेगा, डिग्री के अंदर कन्वर्ट करके देगा। तो देखिए कितना रिजल्ट आता है जरा बात करें यहाँ पर। देखिए मैं जीरो से जीरो कैंसिल आउट करूंगा सबसे पहले, और यहाँ पे पाई की वैल्यू क्या करूंगा, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन कर दूंगा। तो देखिए रिजल्ट कितना आ रहा है जरा बात करें तो देखिए ट्वेंटी टू आपके पास है ही है यहाँ पर, और ये किसकी वैल्यू है थीटा के अंदर, और जो अब हम क्या कर रहे हैं डिग्री के अंदर कैलकुलेट कर रहे हैं। ठीक है, पाई अपॉन ट्वेंटी टू अपॉन कितना है यहाँ पर टेन है। इधर की बात करूँ तो आपके पास क्या लिखा है, एटीन लिखा है यहाँ पर। देन मैं बात करूँ एटीन अपॉन क्या हो गया, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन हो गया। ये ट्वेंटी टू अपॉन कर दिया मैंने सेवन। क्लियर। अब जरा देखिए कितना रिजल्ट आ रहा है। देखिए यहाँ पर ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू कैंसिल आउट हो गया सबसे पहले। फिर बात करूँ यहाँ पर देखिए ये कैंसिल आउट हो रहा है नाइन से। ओके, तो मैं नाइन से कैंसिल आउट, टू से कैंसिल आउट करूँ तो टू नाइन से आपका क्या हो गया, एटीन हो गया यहाँ पर। टू फाइव से कितना हो गया यहाँ पर, टेन हो गया। क्लियर। नाइन सेवन की बात करें यहाँ पर तो नाइन सेवन से कितना हो गया, सिक्सटी थ्री। देन आपके पास कितना आ गया यहाँ पर, फाइव आ चुका है। ये थीटा आ चुका है किसके अंदर, यहाँ बात करें डिग्री के अंदर। अब इस डिग्री के अंदर है तो मुझे इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा मिनट और सेकंड के अंदर। देखिए कितना आता है जरा बात करें यहाँ पर, तो सिक्सटी थ्री डिवाइड बाय क्या करें, फाइव करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे बात करूँ फाइव से डिवाइड करने पर देखिए कितना आ रहा है, फाइव वन जा फाइव आ रहा है यहाँ पर। देन मैं बात करूँ यहाँ पर आपके पास वन आ गया, देन आपके पास थ्री हो गया। फाइव टू जा आपके पास क्या हो गया यहाँ पर टेन आ गया, देन आपके पास थ्री आ गया। इसका मतलब क्या हो रहा है जरा बात करें तो ये जो डिग्री के अंदर थीटा आया है ना, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है जरा देखें यहाँ पर, तो ये आपके पास आ रही है ट्वेल्व। यस, आपके पास कर रहे हैं ट्वेल्व डिग्री। एंड यहाँ पर बात करें मिक्स फ्रैक्शन के अंदर बात करूँ तो मिक्स फ्रैक्शन के अंदर कितना आ रहा है, थ्री अपॉन कितना फाइव आ रहा है। क्लियर। अब देखिए ये हमें पता है कि आपके पास वन डिग्री इक्वल टू कितना होता है, यहाँ पर बात करें सिक्सटी आपके पास कितना होता है यहाँ पर मिनट होता है। यस, कितना होता है यहाँ पर सिक्सटी मिनट होता है। यदि मैं बात करूँ हमारे पास वैल्यू कितनी है, थ्री अपॉइंट फाइव आपके पास क्या है डिग्री के अंदर है। देन आप क्या लिखेंगे sixty into three upon five कर देंगे, और ये जो हमें वैल्यू देगा वो किसमें देगा, मिनट के अंदर देगा। क्लियर। अब जरा कैंसिल आउट करते देखिए, देखिए फाइव वन जा फाइव हो रहा है यहाँ पर। एंड देखिए यहाँ पे बात करूँ, देखिए फाइव वन जा फाइव हो गया, फाइव और वन हो गया सिक्स, वन आपके पास बचा, और फाइव टू जो आपके पास कितना हो गया टेन हो गया, और ट्वेल्व थ्री जाके बात करूँ तो कितना हो गया यहाँ पर थर्टी सिक्स हो गया आपके पास यहाँ पर। क्लियर। तो आपके पास रिजल्ट कितना आ रहा है यहाँ पर twelve degree and thirty six आपके पास क्या हो गया मिनट हो गया। ये आपके पास कितनी हो गई थीटा की वैल्यू हो गई। क्लियर। तो इस तरह से आप अपना जो वैल्यू है, ये जो एंगल है वो एंगल आप यहाँ पर निकाल सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा किस तरह से करना है। ओके, बढ़े हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बाद। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। अगला क्वेश्चन आपका सीधा लिखा है if in the circles of the diameter is equal to 14 centimetre दे रखा है, the length of the chord, chord आपके पास दे रखी है कितनी आपके पास यहाँ पर 20 सेंटीमीटर है। Find the length of the length of the minor arc of the chord, chord की लेंथ बतानी है आपके पास बात करें लेंथ ऑफ द यहाँ पर बात करें।
आपके पास आर्क बताना है, तो यहाँ पे मैं बात करूँ कुछ इस तरह से है, यस जरा देखें तो ये आपका सर्कल बना हुआ है, क्लियर। इस सर्कल के अंदर आपका क्या बनी है, कॉर्ड बनी हुई है कुछ इस तरह से, तो ये आपका क्या है, कॉर्ड बनी हुई है। यहाँ बात करें तो यहाँ पे आपका क्या है, कहीं सेंटर सी है, इस सेंटर सी से आपका कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे रेडियस बना लेता हूँ और ये भी रेडियस बना लेता हूँ, क्लियर। अब जरा बात करते हैं यहाँ पर देखिए आपके पास यहाँ पर क्या दे रखा है, diameter is equal to forty centimetre दे रखा है, तो इसका मतलब यहाँ पे बात करूँ तो radius R is equal to कितना हो गया, ट्वेंटी सेंटीमीटर हो चुका है। देन बात करूँ ये वाली जो रेडियस है वो भी कितनी होगी, ट्वेंटी सेंटीमीटर होगी। लेंथ ऑफ द कॉर्ड की बात करें तो वो भी आपके पास कितना है, ट्वेंटी सेंटीमीटर है, तो ये भी आपके पास क्या है, ट्वेंटी सेंटीमीटर है यहाँ से यहाँ डिस्टेंस, क्लियर। अब आपको क्या पूछा है, find the length of the minor arc, minor arc of the chord, मतलब माइनर ऑफ द कॉर्ड का मतलब यहाँ पे बात करें तो ये आपके जो आर्क बन रही है इसकी लेंथ आपको यहाँ पे फाइंड आउट करनी है, क्लियर। बहुत सिंपल है, आपको ये फॉर्मूला पता है, एल इज इक्वल टू क्या होता है, आर थीटा होता है। यहाँ पे थीटा की बात करें तो थीटा आपके पास कितना आने वाला है, सिक्सटी डिग्री आने वाला है। क्यों आने वाला है, देखिए ये भी सिक्सटी, ये भी ट्वेंटी है, ये भी ट्वेंटी है और ये भी ट्वेंटी है, मतलब जो अंदर वाला जो आपका ट्रायंगल बनता है वो आपके पास कौन सा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इसका मतलब ये जो एंगल आपके पास बन रहा है ये कितना डिग्री आपके पास बात करें, सिक्सटी डिग्री है, क्लियर। ये कितना डिग्री है आपके पास यहाँ पर बात करें, सिक्सटी डिग्री इसके अंदर आपके पास क्या बना हुआ है, एंगल बना हुआ है यहाँ पर, ओके। तो सिक्सटी डिग्री एंगल बना हुआ है, इसका मतलब बात करें आपके पास ये कौन सा इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू पता है, आर की वैल्यू आपको पता है, देन आपको एल निकालना है यहाँ पर, क्या एल कितना होने वाला है, क्योंकि आपको पूछा है length of the minor arc पूछी है यहाँ पर, तो लेंथ एल निकालनी है आपको। तो पहले आपको देखा है सिक्सटी, थीटा कितना है, सिक्सटी डिग्री देखा है। सिक्सटी डिग्री को हम किसके अंदर कन्वर्ट करेंगे, रेडियन के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो रेडियन के अंदर कन्वर्ट करूँ यहाँ पर तो देखिए सिक्सटी डिग्री अपॉन रेडियन के अंदर बात करें तो रेडियन के अंदर कन्वर्ट करने का तरीका क्या है, पाई अपॉन कितना आता है, वन एटी डिग्री होता है यहाँ पर। देन कन्वर्ट करा जाए, देखिए कितना आ रहा है यहाँ पर, जीरो से पहले जीरो कैंसिल आउट करूंगा, फिर सिक्स वन जा सिक्स और सिक्स थ्री जा आपका क्या होगा, एटीन हो गया। देन आपका रिजल्ट क्या निकल गया, पाई अपॉन कितना निकल गया, थ्री निकल गया। यस, कितना निकल गया, पाई अपॉन थ्री। अब देखिए एल की वैल्यू निकालता हूँ, L is equal to R कितना है, ट्वेंटी हो गया, और थीटा की बात करें तो वो आपका क्या है, पाई बाय थ्री है। यस, थीटा आपका कितना है, पाई बाय थ्री। देन देखिए रिजल्ट कितना आ रहा है, L is equal to twenty pi by three हो रहा है यहाँ पर रिजल्ट। यस, अब आप यहाँ पे पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रख के भी कर सकते हैं, नहीं रख रहे हैं तो पाई की वैल्यू के अंदर भी आपके पास रेडियन की वैल्यू कहलाती है, तो आप इसे यहाँ पे भी रख छोड़ सकते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, फाइनल आंसर हो चुका है। क्लियर हो गया समझ में किस तरह से रिजल्ट निकालना है। चले हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर, देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा डिस्कस करते हैं यहाँ पर। तो अगला क्वेश्चन आपका सीधा, तो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, if in the two circles arc of the same length subtend angles 60 degree and 75 degree at the centre, find the ratio of the radii. मतलब आपको पास रेशियो ऑफ द रेडियाई निकालना है। यदि आपके पास दो सर्कल है, जैसे मैं बात करूँ ये आपका सेंटर है, इस सेंटर के अलोंग मैं बात करूँ यहाँ पर दो सर्कल बने हुए हैं। यस, मैं बात करूँ तो देखिए फर्स्ट सर्कल आपके पास इस तरह बना हुआ है, देन सेकंड सर्कल आपके पास कुछ इस तरह से बना हुआ है। अब बात करें यहाँ पर इनके रेडियस के बारे में, तो देखिए आपके पास बात करूँ यहाँ पर आर वन है, देन आपके पास बात करूँ इसकी जो रेडियस है वो आर टू है।
ये आपके पास क्या करते हैं, एंगल्स बना रहे हैं आपके पास कुछ तरह से 60 डिग्री एंड 75 डिग्री। तो आपको यहाँ पर इनका रेशियो निकाल के, रेडियो का जो रेशियो है वो निकालना है। देखिए यहाँ पे बात करें तो L is equal to आपके पास बोला है arc of the same length, arc जो है आपके पास यहाँ पर सेम लेंथ की है आपके पास बात करें, यस, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे। जस्ट लाइक मैं बात करूँ यहाँ पर, तो ये मैंने एक आर्क बना ली, यहाँ से आपके पास बात करें यहाँ से यहाँ तक की जो मैंने यहाँ पर सेम लेंथ की मैंने आर्क बना ली कुछ इस तरह से, क्लियर। ये मैंने इसकी आर्क बनाई है, पहले वाले की आर्क बना ली है यहाँ पर, ओके। यहाँ पे लेंथ मान ली कि ये आपके पास क्या है, एल लेंथ है यहाँ से, और यहाँ से लेके मैं इसके लिए आर्क बनाऊँ यहाँ पर, तो ये मेरी भी क्या है, एल लेंथ की है, जो क्या क्या है, स्मॉल वाले की है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास फॉर्मूला होता है L is equal to R theta का, जहाँ पे थीटा किसमें होता है, रेडियन के अंदर होता है। यहाँ पर 60 डिग्री एंड 75 डिग्री दे रखा है, मतलब आपके पास डिग्री के अंदर वैल्यू दे रखी है, हमें रेडियन के अंदर कन्वर्ट करना है, क्लियर। अब कैसे कर सकते हैं जरा देखिए यहाँ पर, तो L is equal to मैं बात करूँ आर आपको निकालना है, रेशियो रेडियो का रेशियो, रेडियो है आपके पास यहाँ पर, यस, रेडियाई का रेशियो निकालना है, तो मैं आर वन लिखूंगा यहाँ पर। थीटा आपके पास कितना है यहाँ पर बात करें सिक्सटी डिग्री इंटू इसको रेडियन के अंदर कन्वर्ट करना है, तो आप क्या लिखेंगे पाई अपॉन वन एटी डिग्री लिख देंगे, क्लियर। अब मैं बात करूँ यहाँ पर, तो आपके पास देखिए सेकंड चीज की बात करें यहाँ पर, तो इसका रेशियो निकालूंगा एल अपॉन आर टू निकालूंगा यहाँ पर, R two into, yes R two into मैं बात करूँ यहाँ पर आपके पास कितना है सेवेंटी फाइव डिग्री है यहाँ पर। देन मैं बात करूँ इंटू आपके पास क्या आएगा पाई अपॉन कितना आ जाएगा यहाँ पर वन एटी डिग्री आ जाएगा, क्लियर। अब जरा देखिए यहाँ पर देखिए एल से एल कैंसिल आउट हो गया इस तरफ, तो यहाँ बात करें पाई अपॉन एटी से one upon one eighty cancel out हो गया। देन मैं बात करूँ ये सेवेंटी फाइव इधर चला जाएगा एंड सिक्सटी इधर आ जाएगा, तो R one upon R two equal to कितना निकल गया जरा बात करें यहाँ पर, तो ये आपके पास आ गया सेवेंटी फाइव अपॉन कितना आ गया सिक्सटी आ चुका है, ये आपका रेशियो आ चुका है। अब जरा इसको सॉल्व कर देते हैं फाइव से कैंसिल आउट करके, तो मैं फाइव से कैंसिल आउट करूँ, देखिए आपके पास कितना आ रहा है फाइव वन या फाइव आ रहा है, फिर उसका आ रहा है सिक्स सेवन मतलब टू हो गया, फाइव फाइव से कितना हो गया ट्वेंटी फाइव हो गया। उसके बाद बात करें देखिए फाइव वन या फाइव हो गया यहाँ पर, देन आपके पास वन गया, फाइव टू जो आपके पास कितना हो गया यहाँ पर बात करें टेन हो गया। देन आपके पास कितना आ गया फिफ्टीन अपॉइंट ट्वेल्व आपके पास क्या आ गया इसका रिजल्ट आ गया आपके पास। R one upon R two is equal कितना है फिफ्टीन अपॉइंट ट्वेल्व, यही आपसे पूछा था रेशियो के अंदर। यस आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। बढ़े हमारे अगले क्वेश्चन के बाद, देखिए अगले क्वेश्चन के लिए बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बोला है यहाँ पर find the angle of the radian throughout the pendulum swing the length is equal to 75 यहाँ पर सेंटीमीटर एंड यहाँ पर लिखा है tip describe if the arc length is equal to आपका क्या लिखा है यहाँ पर 10 सेंटीमीटर है। मतलब आपके पास एक पेंडुलम है कुछ इस तरह से, यस मैं मान लेता हूं कि आपके पास ये जो पॉइंट है, यस जरा देखें तो ये पॉइंट है, इस पॉइंट से पेंडुलम आपके पास घूम रहा है, पेंडुलम आपके पास कुछ इस तरह से है, जरा देखें यहाँ पर ये पेंडुलम है जो कि आपके पास यहाँ से यहाँ तक कुछ घूम रहा है, क्लियर। अब ये क्या है सबके लिए अलग अलग है, क्लियर। अब देखिए यहाँ पे लिखा है swing if the length of the seven centimetre, yes इसकी जो लेंथ आपके पास दे रखी है वो फिक्स है, यस ये जो लेंथ है आपके पास कितनी लिखी है यहाँ पर 75 सेंटीमीटर लिखी है यहाँ पर।
और इसके अंदर मैं बात करूं यहाँ पर तो आपके पास यहाँ जो 10 सेंटीमीटर लिखा है ये किसकी है, आर्क वैल्यू है। आर्क वैल्यू मतलब ये जो आर्क है आपके पास ये कितना है, बात करें ये 10 सेंटीमीटर है। देन आपको यहाँ पर ये जो एंगल थीटा है वो निकालना है, और वो भी किसके अंदर निकालना है, रेडियन के अंदर निकालना है। तो फॉर्मूला तो हमारे पास क्लियर है, एल इज इक्वल टू क्या होता है आपके पास, आर थीटा होता है। रेडियस आपको कितनी दे रखी है, 75 दे रखी है। देन आपके पास बात करूँ एल की वैल्यू, एल कितनी है आपके पास यहाँ पर 10 है। देन आपके पास यहाँ पर थीटा है, वो थीटा किसके अंदर होता है, ऑलरेडी रेडियन के अंदर होता है। Then theta is equal to आपके कितना निकल गया, टेन अपॉन सेवेंटी फाइव निकल के आ गया यहाँ पर। यदि इसको कैंसिल आउट करेंगे तो देखिए यहाँ पर फाइव से कैंसिल आउट कर दूँ तो देखिए फाइव टू जा कितना हो गया, टेन हो गया, फाइव वन जा फाइव हो गया, उसके बाद गया फाइव के बाद सिक्स और सेवन मतलब टू रह गया आपके पास, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो मतलब रिजल्ट कितना निकल गया है, टू अपॉन कितना निकल गया है, फिफ्टीन निकल गया है। क्लियर, थीटा की वैल्यू कितना होगी, टू अपॉन फिफ्टीन हो गई। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर, इस तरह से रिजल्ट निकाल सकते हैं। चलो नेक्स्ट यहाँ पर, नेक्स्ट आपका दिखा है, यहाँ पर बात करें टेन सेंटीमीटर हो गए, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर के लिए बात करें यहाँ पर। देखिए एल इज इक्वल टू आपके पास क्या होता है, यहाँ बात करें, यस एल इज इक्वल टू आपके पास क्या होता है, आर थीटा होता है यहाँ पर। एल की वैल्यू मतलब आपके पास लेंथ ऑफ द, यहाँ पे आर की वैल्यू की बात करें तो लेंथ ऑफ द आर्क हमें क्या दे रखा था, ट्वेंटी वन दे रखा था, एंड यहाँ पे कितना है सेवेंटी फाइव, इसकी आपके पास क्या रेडियस है, यस रेडियस आपके पास फिक्स है। तो लेंथ की वैल्यू आपके पास बात करूँ यहाँ पास कितना है, ट्वेंटी वन है। आर की वैल्यू आपके पास बात करें यहाँ पर कितनी है आपके पास फिक्स है, वो कितनी है, सेवेंटी फाइव है। क्लियर, तो मैंने यहाँ पर रख दिया सेवेंटी फाइव। देन आपके पास थीटा की वैल्यू पूछी गई है। क्लियर, तो मैं थीटा इज इक्वल टू क्या लिखूंगा यहाँ पर, ट्वेंटी वन अपॉन क्या लिखूंगा यहाँ पर सेवेंटी फाइव कर दूंगा, और ये आपके पास क्या हो गई, रेडियन की वैल्यू हो गई है। क्लियर, इस तरह से लगा सकते हैं। अब इसको थ्री से कैंसिल आउट कर सकते हैं यहाँ पर। देखिए यहाँ बात करूँ, देखिए थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स हो गया, फिर आपके पास रह गया आपके पास पीछे वन, और थ्री फाइव जा आपके पास कितना हो गया यहाँ पर फिफ्टीन हो गया। यहाँ बात करें देखिए थ्री सेवन जा बात करूँ यहाँ पर तो आपके पास कितना हो गया यहाँ पर ट्वेंटी वन हो गया। थीटा इज इक्वल टू कितना आ गया यहाँ पर सेवन अपॉन कितना आ गया यहाँ पर ट्वेंटी फाइव आ चुका है। क्लियर, रिजल्ट समझ में आ गया किस तरह से निकालना है। चले नेक्स्ट, चले नेक्स्ट यहाँ पर, तो नेक्स्ट आपके पास क्या है, फिफ्टीन सेंटीमीटर है। तो देखिए फिफ्टीन सेंटीमीटर के लिए लगाते हैं यहाँ पर, तो आपके पास यहाँ पर क्या होता है, L is equal to R theta. Yes, आपके पास यहाँ पर बात करूँ तो एल इज इक्वल टू आपके पास क्या होगा, यहाँ पर आर थीटा हो जाएगा। एल की वैल्यू आपके पास कितना है यहाँ पर बात करें फिफ्टीन है। देन आर की वैल्यू की बात करूँ तो आपके पास कितना सेवेंटी फाइव है। देन आपके पास क्या है theta, theta is equal to कितना हो गया आपके पास फिफ्टीन अपॉन कितना हो गया यहाँ पर बात करें सेवेंटी फाइव हो गया। कैंसिल आउट करते हैं हम यहाँ पर, देखिए फाइव थ्री जा कितना हो गया यहाँ पर बात करें फिफ्टीन हो गया। यहाँ बात करें देखिए फाइव वन जा फाइव हो गया। देन आपके पास सिक्स और सेवन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो मतलब कितना आ गया फिफ्टीन। तो यहाँ पर देखिए थ्री वन जा थ्री, एंड बात करूँ यहाँ पर थ्री फाइव जा कितना हो गया यहाँ पर बात करें फिफ्टीन हो गया। देन आपके पास थीटा इज इक्वल टू कितना आ गया यहाँ पर बात करें वन अपॉन कितना हो गया यहाँ पर फाइव आ गया। ये आपका पास किसमें आ गया यहाँ पर रेडियन के अंदर। इस तरह से आप वैल्यू निकाल सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि आप यहाँ पर एंगल टू रेडियन मतलब डिग्री टू रेडियन और रेडियन टू डिग्री के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन को भी देखे। क्लियर, तो अब हम मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.